मित्रों, नमस्ते, आज कैबिनेट ने कुछ फैसले किये हैं, उसकी जनकारी में आपको दूँगा एक फैसला बहुत ही महत्पून है, जो मैं आपको लास्ट में बताऊँगा, ये पहले मैं कैबिनेट कमिटी और एकनॉमिक अफेर्स के फैसले की जनकारी आपको दे देता प्रदामंद्री के अधक्ष्टा में कैबिनेट कमिटी और एकनॉमिक अफेर्स ने, डैम की सुरक्षा और रिहाबिलिटेशन के लिए, लगबग 3,466 करोड का फिनेशल असिस्टेंस को एप्रूबल दिया है, 3,466 करोड देश के जितने डैम हैं, उनकी सुरक्षा, पुनर्वास, रिपेर, एक्सेटरा के लिए, कैबिनेट कमिटी और एकनॉमिक अफेर्स ने, 3,466 करोड रुपिये का एक पैकेज दिया है, वो देश के 198 डैम्स पे लागू होगा, उसमें वर्ल्ड बैंक का एक बहुत बड़ा प्रिंस्पल कंपोनेंट है, लगवग 2,628 करोड वर्ल्ड बैंक का कंपोनेंट है, बाकी राज्य और केंदर मिलकर करेंगे, और इसमें रिहाबिलिटेशन, इंस्टूशनल स्टेंसिनिंग, प्रोजेट मैनेजमेंट ये सारी जो इंदौर बुधनी, दो हजार पाँच किलोमेटर की लाइन है, इंदौर बुधनी, इसको आज नई लाइन और एक्टिफिकेशन के साथ काबिनेट कमिटी और एकनॉमिक अफेर्स ने एप्रूव किया है, इससे जबलपूर इंदौर की दूरी 68 किलोमेटर कम हो और ये पहले जबलपूर इंदौर के बीच में भोपाल के माध्यम से जाना पड़ता था, और इंदौर और मुंबई के दूरी भी बहुत कम होगी, इसका कुल खर्चा 3,261.82 करोड से, 3,261.82 करोड और स्वयम पधारमंत्री जी का निरदेश, वित्यमंत्री जी का सहयोग सुश्माजी ने इसके लिए बहुत पहल की थी, और इसके बाद ये बहुत ही रेलवे नेगलेटर एरिया है, तो मानियरेल मंत्री ने प्रस्ताव लाया, उत्तों आपको मालू है कि हम पूरे फटलाइजर को रिहाबिलिटेट कर रहे हैं देश में, सिंद्री बताया, गोर आपको मालू है कि जब गासिफिकेशन से फटलाइजर बनता तो सस्ता होता है, पारमपरी गूप में, और उसके बाद इस गैस का बागी उप्योग होगा आप जानते हैं, आज हमारी कैबिनेट कमिटी ने प्रदानमंत्री के निर्देश में देश की आंगनवारी और आंगनवारी हेलपर के लिए बहुत बड़ा एक पकार से उनको आशिरवाद और सनेह दिया है, उनके पूर पर मेहना अब यह बढ़कर हो गया 4,500 पर मेहना, तो पूरे 1,500 रुपे की बढ़त हुई है, और आगनवारी वरकर जो है, जिसको हम मिनी आगनवारी सेंटर भे कहते हैं, वो पहले 2,250 मिलता था उनको, अब वो बढ़कर 3,500 हो गया है, और जो आगनवारी हेलपर हैं, जिनको सिर्फ 1,500 मिलता था, उनको भी 2,250 मिलेगा, तो 27,00, आगनवारी वरकर, उसको आगनवारी हेलपर जो देश में हैं, उनको इससे सहयोग मिलेगा, आप सभी जानते हैं कि जो 6 साल की बच्चिया होती हैं, उनका लो बर्थ, इंपाव्मेंट ऑफ एडिशन गर्ल्स, न्यूटिशनल, इसमें हमारी आशा बहनें बहुत बड़ा काम करते हैं, और मैंने आइटी मंत्री करूप में इनको आइटी इंपावड करने का भी एक विशेश कारिकन CAC के मादम से चलाया हुआ है, इसमें इसको 20 तक ले गए है टोटल वेर दस हजार छे सो उन्चास पॉइंट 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 पर वन करोर अटाएगा, टोटल एक्स पंडिशर ऑन अकाउंट ऑ रिविशन अफ दिस हॉन्रेरियम अफ आशा ग्रोप वर्कर्स विल from 2018-19 till 2020 will lead to 10,649.41 ग्रोड पाकी जो आशा बेनिफिट्स होता है, ये इसको हम एक्स पोस्ट्वाट्व अप्रूबल किया था, इनको हां, कि जो पहला मैंने दिवाइज एस्टिमेंट बताया आशा वर्कर्स का, ये ये शुरू इसका पेमेंट होगा 1 अक्टूबर 2018 बाकी आशा बेनिफिट्स पहले ही दिया जा चुका है, उसको हमनों ने अप्रूव किया है, जिसके कारण उनका, जो आपको मालू में जो सारे हमारे जीवन जोती बीमा है, प्रधान मंत्री सुरक्षा बीमा योजना है, और हमारी बाकी इन सबों में आशा वर्कर्स का और भी बहुत अधिक योगदान होता है, उनको प्रेजित करने में, तो उसमें थी उनका पैकेज पहले एनाउंस हुआ था, तो बारह हजार दोसो चौविस पॉइस पॉइंट नाइन सेवन करोर्स, उसका वो सहय उग लेंगी, और आपको मालू में जो सारे हमारे प्रधान मं रुपीज पर एयर के माध्यम से आपको दो लाख रुपे मिलते हैं, और बाकी आपको मालू ही है कि एक लाख रुपिया अगर आपको एकसिडेंट में आपके लॉस साइट हो गए बाकी होई तो इससे मिलता है, मित्रों कैबिनेट में आज जमू कश्मीर के लिए ये जो दिन दियाल अंतियोदर योजना है, इसको एक साल तक और बढ़ाया है और इसके लिए 143.604 करोर रुपे क्या आपको मालू है कि पहले सुप्रिम कोर्ट ने एक फैसला किया था, उस फैसले में तीन तलाख को निरस्त किया था, दो जजज ने पाया था कि ये अर्बिट्ररी अंकॉंस्टूशनल है, एक जजज ने कहा था कि ये पाप है जो पाप है वैदानी कैसे होगा, और उसके बाद फिर बाकी दो जजज ने कहा कि इस पर पार्लेमेंट कानून बनाए तब तक छे महने के तेम इसको रोग देते ह ये जजज ने आपको मालूम है पिछले साल का था, लोग सवास से हमने इसको पारिद कराया, राज सवाह में लटक गया, और मैं आपके सामने एक स्टाटिस्टिक देना चाहता हूँ, अभी तक चार सो तीस तीन तलाक की घटनाएं हमें मालूम हूई है, जो हम जानकारी प्राप्त कर पाएं, विबिन सोदों से, जिसमें दो सो उनतिस जज्जमन के पहले के हैं, तुरत उसी साल के, और दो सो एक जज्जमन के बाद के हैं, और यह संक्या है, जनवरी 2017 से सितंबर 2013-2018 तर की, इसको इतना अपुड़ेट किया है, अब दान के इसका हैं, इसको इतना अपुड़ेट किया है, त रिन्स्टना तर लिए इसको इस का एंपोर्तिस्ट्व किया हैं, और भी जखाना बिल दोत ब्लीन सारष इसके बाद सॉ got all the evidence before us, series of paper, यह सब हमारे सामने है, कि रोटी काली हो गई, तो तीन तलाग दे दिया, सुबह लेट से उठी तो तीन तलाग दे दिया, विदेश से वाट्सा से तीन तलाग दे दिया, और मैं मीडिया का बहुत ही अनुगरेत हूँ कि मीडिया ने इसको विस्तार से छापा है, काफी जनकारी हम को मीडिया के माद्धम से ही मिली है, मेरे पास स्वैम बहुत शिकाईत आती है, हमने कॉंग्रेस पार्टी को साथ लेनी की बहुत कोशिश की थी, प्रधान मंत्री के निर्देश पर अनंत कुमार और हम उनके नेता उपनेता से मिले थे, तो हमारे गुलाम नभी थोड़े वैस्त थे कहे कि अनंत कुमार दिसे बाकी बात करिए, मैंने पांच बार उनसे आग्रह किया, पांच बार, कि आप समती दीजिए, अब तो काफी बदलाव भी हो गया है, का मैं उपर बात करके बताओंगा, उपर बात करके बताओंगा, और लास्ति के कहानी आपको मालू है कि बाकी पार्टियों कभी द्राय लीजिए, वोर्ट बैंक के दबाव में कांग्रेस पार्टी ने समर्थन नहीं दिया, और हमारा स्पष्ट आरोप है, कि सुनिया यह ऐसी वरिष्ट महिला नेत्री होने के बावजूद, महिलाओं के खिलाफ इतना बड़ा दमनकारी तीन तलाक चलता है, और खामुष रहती है। यह एक मैं दिया स्च चर्ज विट वुट आरोपूद यह ने दिविष्ट वमन लीट इस अविशन लीड़ आरोफ ओंवां पूंग्ट विदू यह विधिए, प्यूद यह विष्ट विवेश्वेश, जिविए, विवेश्श, चैपल तलाक चर्ष भाव, बाव, विवी ambiguity and vaccination of the Congress party for pure vote-bank politics because I have myself approached them as I said five six times therefore I have committed to you up the team-talaqa yeh chal raha hai when the number by a 430 13 September the the punt that is the urgency by Keith's Day and a I am a it is key male I'm sorry about your only good you could tell me how I'm the public As a partner with the if the Duchess is here-by-and-case Eagle by the Dutch I know it is a good my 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 yeah, mr. 17 se judgment could be the 126 cases हुए और judgment के बाद 120 cases हुए और यह case वही है जो हम collect कर सके media की मदद से बाकी कर से बहुत कुछ unreported है therefore there was a compelling necessity to come with an ordinance there was an overpowering urgency to come with an ordinance दुनिया के बाइस Islamic मुलकों में तीन तलाग को नियंजित किया गया है लेकिन भारत ऐसे secular मुलक में बड़ी संक्राइब में हमारी खवातीन बेटियों बहनों के साथ नाइंसाफी हो रही थी though nearly 22 Muslim countries have regulated triple तलाग by various measures in a secular country like India protected by fundamental rights under article 14 15 and 21 gender justice was given complete go by because of blatant vote bank politics और ये बाद में पहली भी कही है तीन तलाग का मुद्दा न पूजा का है न प्रातना का है न धर्म का है न इबादत का है ये मुद्दा है नारी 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 गरिमा नारी सम्मान I have said it on many occasions earlier that the issue of triple तलाग has nothing to do with faith or mode of worship or religion it is a pure issue of gender justice gender dignity and gender equality क्या ये मुनासिब होगा कि आजादी के 70 साल बाद भारत के संविधान और मौलिक अधिकारों के रहने के बावजूद हमारी खावातीन को कहा जाए तलाग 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 और तुम सलक बजाओ और अर्जंसी का एक कारण आप लोग और समझे वो लोग कई बार ठाने में गई ठाने का स्वारी भी डूंट है नी पावर क्योंकि कानून है नहीं ये जो पूरा कानून है इसके तीन मुख बिंदियों को जो पहले भी कैबिनेट ने अप्रूब किया था आज मैं बताना चाहता हूँ इसको रिपीट करना चाहता हूँ पहले हिंदी में कहूँगा फिर अंग्रेजी में बता दूँगा इसमें जो अपराद है वो कॉगनेजल तभी होगा जब इसकी शिकायत पुलिस में महिला स्वैम करेगी या ब्लड या मैरिट से उसके कोई रिषदार करेंगे मतलब कोई पड़ोसी या कोई अंजाना व्यक्ति ये केस नहीं कर सकता कॉगनेजल का मतलब होता है पुलिस सिधा करवाई में आती है गिरफतार भी कर सकती है तो ये प्रक्रिया तभी शुरू होगी जैसा मैंने बताया कि या तो महिला स्वैम करेगी या उसके खून के रिष्टे या शादी से रिष्टे के लोग करेंगे दूसरा इसमें पत्नी के इनिशेटिव पर समझाता हो सकता है कंपाउंडिबल कहते हैं कई बार गुस्टे में के लोग करते हैं बाकी करते हैं जब कानून की धमक दिखाई पड़ती है तो तैयर हो जाते हैं तो जब पत्नी चाहेगी तो वो समझाता कर सकती है मजिस्ट्रेट के द्वारा उचित शर्टों के साथ तीसरा इसमें मजिस्ट्रेट बेल दे सकता है लेकिन पत्नी सके सुलवाई करने के बाद हम चाहते हैं आपको यह बताना कि हमने क्यों कहाई है कि समझाता इस्ट्रेट के पबलिक तो जब उट रहते हैं यह पत्नी के बीच का निजी मामला है अपराद है इसलिए पत्नी ने अगर गुहार लगाई है तो बेल देने के पहले उसकी भी सुनवाई करिया इसका आशा यह है कि हम किसी परिवार को तोड़ना नहीं चाहते हैं कई बार ऐसा होगा कि मजिस्ट्रेट के सामने स्वैम सुला हो जाएगी और बाकी तो पूर्व में है कि छोटे बच्चे जो माइनर है उसकी कसड़ी मां को मिलेगी और पत्नी और बच्चे का मेंटिनेस का अधिकार मैश्टेट निरदेश देगा और पती देगे मैं इसका शॉट में अंग्रेजी में भी रिपीत कर देता हूं the core component of this ordinance is that an offense will be cognizable only and only when the fire is filed by the victim wife or her close relations by blood or by marriage the second it is compounded but it can be compromised but only at the instance of the wife upon appropriate terms and conditions as determined by the magistrate and thirdly a bail can be granted by the magistrate upon reasonable grounds but only after hearing the victim wife also and the rationale for bringing the victim wife to be heard before bill is granted is because this is a private dispute between the husband and the wife and therefore the wife must be heard in the bill is granted as far as the other provisions are concerned the mother the victim wife must get the custody of the minor child is a part of this bill ordinance also and the mother is entitled for a maintenance suitably determined by the magistrate for herself and also the minor children so mr. yes people you robots we have taken care of the most independent :「 constitutional urgency :「bajinора जीन शर्जन जी जींसे जैसा मैंने बताया कि तीन तलाक बेद्लक चल रहा हैं और वीक्टिम पर्दक्त्त्या पत्नी के पास कोई उपकरण नहीं है अपने को बचाने के लिए तो इसलिए हमने इसको लाया है आपके प्रश्ट निलने के पहले मैं एक बार सोनिया जी से फिर अपील करूँगा कि सोनिया जी ये अध्यादेश देश हित में लाया गया है सोनिया जी ये अध्यादेश देश की नारी के इनसाफ के लिए राया गया है मैं आपसे अपील करूँगा कि वोट बैंक की चाहर दिवारी से उपर उठकर इनसानियत और इनसाफ के लिए आपका समर्तन हो और मेरी यही अपील मायावदी जी से भी होगी और मेरी यही अपील मंता जी से भी होगी आप तिनों वरिश नेत्रिया हैं तो जहां सवाल इस देश की खवातीनों के इनसाफ का है तो आप भी सियासत के वोट की चाहरदिवारी से उपर उठकर इन सनेद के साथ खड़े हो जाएए अब ही तो कैबेट ने पास है वहाँ भेज रहे हैं चलिए ठीक आप नहीं मैं उस प्रश्ट का उत्तर दे दू ये विशे दूसरा है ये संसब में पास है दूसरे हाउस पे पेंडिंग है इसके कंटेंट्स आपको मालूम है इसलिए हम बता रहे हैं हाँ कुछ परिवर्तन किया है जो बता है आपको अब ठीक है उतो तो संस्थिए परंपरा प्रक्दिया कहा मनुपार्ण करेंगी कि अगर आप ये बात बिल्कुल कानली रूप से पूछते हैं तो कि अलोरी ट्रस्पेक्टिव नहीं होता है इनसका एक ओड प्रविज मगदा है चानली परिवर्तन कि अगरण का इनसका अगरण का नहीं होता है अब फिर बहुत लंबा लगेगा मैं फिर करूंग यह अंडरेस्टिमेट भी है यह वही है जो मालुम कर पाए आप लोगों की मदर्थ से हो सकता है इसका दूगुना हो अब बिहार में 19 है 36 गर डेली में 1 है गुजडात में 4 है हर्याना में 4 है जमू कश्वीर में 7 है बट इस लॉट अपाई तो जमू कश्वीर अब ही तक हमको एक जानकारी मिली है जारखन में 35 है मद्ध परदेश में 37 है महराश में 27 है तुमिलादू में 10 है तलंगना में 10 है इस तरह से सबहे तो आई रपी जनवरी 2017 we have fixed only because supreme court judgment and all these things I again repeat these are what we could get I would appeal to all of you to help us getting more in many villages we are not able to reach but the bottom line is the curse of triple talaq continues unabated and whatever we have been able to collect is shocking sir sir triple talaq विदयक को जैसे cabinet ने मंजूरी की खबराई कांग्रेस ने यारूप लगाए मैंने पहली बार काही मांदारी से कहा कि यह विशय वोड बैंक से उपर है ने पती जाएगा पत्ति को समझाएगा दोनों मिलकर जाएंगे देखिए को जब सम्झाएगा होता है तो उस सम्झाएगा कीमत होती है उसके अथरटी होती है वो रेकॉर्ड होता है उसके पती फिर उसके अलग में जा सकते हैं तो मैंने यह क्यों जान बूच कर दिशे क्यों नख्खा है पत्नी स्वयम कहेंगी अब वो ठीक हो गए हमें वाप इसलिजाने को तयार है इसलिए मैं हूँ तो कोटुन से भी पूचेगा आपका क्या कहना है and it will be recorded in the part of the compromise. it will become an order of compromise having the seal of the court. आप प्रिश्च करोई आप ने लिए वाप यू जान पर वाइगा तुछ जारव करेंगे उस विश्चे का आज मैं उत्तर में दिसकता हूँ लॉख में होता है प्रोविजन कॉंटिनि वाफेंस देखना पड़े लेकिन समानता जो कानुन प्रोविजन है कि criminal law is not fastened retrospectively. Okay, आपकोहेले पुछेले लिए. Sir, a UAE court has said that they are ready to extradite... Stop. First triple the luck. Yeah, triple the luck. आपने पुछे लिया भुछाए, हाँ, मताई. Around the issue of the opposition parties just now have welcomed the decision, saying it's, you know, with a human face finally, but they point out that it was, you know, they had been pointing out from the day one when you introduced the bill after the Supreme Court had read unconstitutional about criminality. Why did you have, take so long to water down the bill and bring those amendments to the Rajya Sabha? First of all, there is no watering down in the bill. It remains cognizable with three years of punishment. There is no watering down. As we got, the Congress allegation is concerned. The Congress has supported this bill in total in the Lok Sabha, even without these amendments. I am not going to get your certificate about Congress. Congress Party's role in the Rajya Sabha is too well known. They did not cooperate. And the matter is there. Okay. Yes. And therefore I have also appealed today that if they are serious and earnest, let them publicly say that when we revert to the Parliament, when the session commences, they will support it. We would appreciate their support on the floor of the House, not before television channels. Yes. Thank you. Thank you. कि इसका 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 उत्तर बहुत पश्ट है कि मैं हमसे मिले बाक्चीप भी उसमें दिक्कत नहीं है उन्हें कुछ कहा दे हम आपको बताएंगे बताएंगे अब वह हमें कुछ बताएंगे तब ना बाता आके बरेगी लास्ट दिन नहीं कहा कि बाकी पार्टियू के साथ अगर वो कहते है कि एक बार प्था मंतुजी आगरा करें सुनिया जी से या आप जाके उन्से मिलें तुम जरूरर जाते है तरिये ठीक है धन्ने बादा आपको उतर देरिया आमने होते है Sir, this bill and this ordinance is a concrete step towards empowerment of Muslim women. My question is, what will the BJP and the government will do now for political empowerment of Muslim women? Will we see any participation in the form of tickets to Muslim women in the coming elections? I would request you don't reduce this debate to political empowerment. That is a part of the process. You have seen how Muslim women in Burka had welcomed Modiji in Varanasi. We are consciously and deliberately keeping this bill away from political divide. It is, as I said, only for gender justice and gender empowerment. No question on Timbal Dalak? Any more question? No, Triple Dalak के ओपर और कोई का question नहीं है? चल यह रिखिए अड़ी पर मैं कुछ पहले अंग्रेजी में बोलूंगा, पर हिंदी में बोल देखिए? I don't think JPC or CAG inquiry is set up to satisfy the ego of an ill-informed leader who repeats lies with alarming regularity but what has struck me more that Mr. Anthony who was the defense minister for eight years during which nothing could be done for modernization and empowerment of Indian forces he was the minister when the offset rule was framed as Nirmalaji has already articulated he was the minister who left the HAL in lurch as far as the joint operations is concerned Mr. Anthony has a lot to answer but today I would like to raise a more important question Indian Air Force badly needs planes old planes are causing repeated accidents and injury and even death of pilots should the Congress at least rise to the occasion for the sake of country's safety and security that's the larger question that's the larger question I would like to flag our government is working honestly and our government is committed to ensuring safety security and weapon strengthening of Indian Air Force that means I will say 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 JPC inquiry you are CAG inquiry I will say I will say party ने एके अंथोनी के टिपणी को देखकर वो भारत के आठ साल रक्षा मंत्री थे जिनके आठ साल के लंबे कारेकाल में भारतिय सेना के विपनाइजेशन में सबसे कमजोरी आई थी राफाइल डिल उन्होंने निगोशियेट किया दस साल में कुछ नहीं कर सके आफसेट टूर उन्होंने बनाया है एचेल को बिच किया उनकी सरकार ने और आज हमसे सवाल पूछना है निर्मला जी ने इसका विस्तार से उत्तर दे दिया है मैं एक ही बात कूंगा कॉंगरेस पार्टी देश की सुरक्षा के साथ खेलवार करना बंड करें हमारी सरकार इमानदारी से काम करती है और आज देश का जो हमारे वायुसिना के विमान है वो पुराने हो गए है एक्सिदेंट्स होते हैं पाइलेट्स की जान जाती है उनको नए विमानों के आवशक्ता है और जिस तरह से वो करने की कोशिश कर रहे हैं इससे बड़ा दुरभाग यह और गैर जीमेदारना आचरन कोई नहीं हो सकता करता है पाडिश कर दूख कर दूख तरख छुच विमानों के भी और खुच कर दूख और जोख अना यए ज़िए अटर खावılar भी नविच विट ब्यूट क्रिश्चन मिशल के प्रत्यावरतन पर जो दुबाई के नियाले ने फैसला किया है वो एक अभिनंदनी और स्वागत योगिकार है लेकिन मेरी लिए कुछ अजूबी की बात ये है कि इस जानकारी प्राप्त होने के बाद देश की राजनिती कुछ महत्पुन लोग बहुत ही असाज महसूस कर रहे है